तो हेलो स्टूडेंट्स यार welcome to edusahyogi. तो इस वीडियो में बताने वाला हूँ SGSITS college में अगर आप COMPUTER SCIENCE ब्रांच लेने का सोच रहे हो तो आपकी जेईई में रैंक कितनी होनी चाहिए और प्लेसमेंट आपका कैसे मिलता है, मतलब अच्छा मिलता है नहीं मिलता है, एवरेज क्या रहता है, सब कुछ बताने वाला हूँ सीएस ब्रांच को लेकर स्पेशली, ठीक है। तो यार आपको पता होगा, जैसे मैंने पुरानी वीडियो में बताया था कि जो है यहाँ पे कट ऑफ जो रहता है तीन कैटेगरी में, पहला round, second round, third round और सीएलसी राउंड। उसके बाद क्या, उसके बाद ओबीसी का अलग रहता है, एससी का अलग रहता है, एसटी का अलग रहता है, एफडब्ल्यू का अलग रहता है, सबका अलग अलग रहता है, ठीक है। सो अगर बात करें ओबीसी की सीएस के लिए, तो देखो यार इसमें भी अलग अलग है, कैसे फीमेल के लिए अलग है और मेल के लिए अलग है। अगर फीमेल की बात करें तो स्टार्टिंग जो होती है जेईई मेन की रैंक से होती है, वो है चौंतीस हज़ार चार सौ नब्बे, पिछली बार की बता रहा हूँ ये, ठीक है, जो पिछली बार कट ऑफ गया था, और फोर्टी फोर, और फोर्टी फोर थाउजेंड पे क्लोज हो गया था। सिमिलर टू अगर बात करें ओबीसी एक्स ओपी वाले जो आते हैं मेल के लिए, थर्टी फोर थाउजेंड से स्टार्टिंग हुई थी और thirty four four hundred six four पे क्लोज हो गई थी। इसका एनालिसिस क्या निकाले, तो इसका एनालिसिस ये है कि तीस हज़ार की रैंक में लाया करता है। मतलब अगर आप ओबीसी से तीस हज़ार रैंक लेके आए हो जेईई मेन में, तो ये कॉलेज आप चेकआउट कर सकते हो, आपको मिल सकता है ना। ओके भैया, फिर E W S, E W S के लिए क्या है, तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड है। सॉरी बॉस, आपको थोड़ी ज़्यादा रैंक लानी पड़ेगी। थर्टी थाउजेंड क्लोजिंग रैंक है इसकी, थर्टी थाउजेंड, ठीक है। तो क्या भैया इसका क्या रीजन निकालें, तो कह सकते हो कि आप सत्ताईस हज़ार से लेकर तीस हज़ार तक आपकी जेईई मेन में रैंक है, तो ई डब्ल्यू एस में आपको मिल जाएगा। ओके, जनरल के लिए क्या है, तो देखो यार जनरल के लिए बात ऐसी है, अगर आप तो भैया जनरल के लिए क्या है, तो जनरल की बात ऐसी है, इसमें भी वही आ जाता है फीमेल और मेल। तो अगर आप उनतीस हज़ार नौ सौ चौदह स्टार्ट हुई थी, मतलब पैंतीस हज़ार तक के अगर आप फीमेल हैं जनरल की तो मिल जाएगा। अच्छा, और मेल के लिए फोर्टी सेवन यहाँ पे गई थी, ठीक है, यहाँ पे पर एक ही था इसमें, है ना। तो वहीं पे अगर बात करें मेल के लिए तो थर्टी टू थाउजेंड गई थी यहाँ पे। तो यार कहने का मतलब ये है, अगर COMPUTER SCIENCE का आप सोच रहे हो तो पच्चीस हज़ार से लेकर तीस हज़ार तक के बीच में आपकी जो है रैंक होनी चाहिए जेईई ऑल इंडिया रैंक, तो आपको जो है इसमें मिलने के ज़्यादा चांसेस हैं सीएस और आईटी स्पेशली। फर्स्ट रैंक की बात कर रहा हूँ, सेकंड राउंड में अलग हो सकता है, ठीक है। ओके भैया, प्लेसमेंट का क्या है, मतलब इतना तो समझ में आ गया ना आपको, पच्चीस से तीस हज़ार तक रैंक आ रही है जेईई मेन में, आप चेकआउट कर लेना। तो आप यहाँ पे काउंसलिंग ले सकते हो, काउंसलिंग के थ्रू, एमपीडीटी के थ्रू, जो कि मैं आपको करवा के दे दूंगा, don't worry, ठीक है। edusahyogi डॉट इन पे आप जाओगे और हमारी काउंसलिंग बुक करोगे, जो भी मतलब स्पेशली मैं इसके लिए नहीं बता रहा हूँ, चाहे कोई से भी कॉलेज में लो आप, तो आपके लिए पूरी हेल्प मिलने वाली है, ठीक है। और, और एडिशनल बहुत सारी हेल्प है उसमें, सिर्फ काउंसलिंग नहीं है, ठीक है। अगर आप सोच रहे हो कि सिर्फ काउंसलिंग है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, एक बार चेकआउट जरूर कर लेना, ओके। लिंक डिस्क्रिप्शन में या फिर edusahyogi डॉट इन सर्च करके आप देख सकते हो।
अब ये बात करें प्लेसमेंट की, तो यार प्लेसमेंट ना, अगर आप सोच रहे हो कि SGSITS से होगा कि नहीं होगा, तो अगर आप यहाँ से सोच रहे हो तो इसके जो नीचे वाले कॉलेजेस हैं अपने मध्य प्रदेश में, मतलब जितने भी कॉलेजेस आपको है, दो कॉलेज छोड़ के, कौन सा, आईआईटी इंदौर और एमएनआईटी भोपाल, स्पेशली मध्य प्रदेश की बात करूं, उन दोनों कॉलेज को छोड़ के बाकी के जितने भी कॉलेजेस हैं यहाँ पे, चाहे आपका जबलपुर हो, एम आई टी एस हो और D A B B I T हो, I E T, I T, Samrat Ashok हो, प्राइवेट में एल एन सिटी, एक्रोपोलिस, मेडिकैप्स और भी तमाम तरह के कॉलेजेस हैं। तो यार यहाँ पे सबसे ज़्यादा कट ऑफ भी जाता है और साथ में यहाँ पे प्लेसमेंट भी जाता है। हम्म, सब लोग प्लेस हो जाते हैं, हम्म, सब लोग प्लेस्ड हो जाते हैं। हाईएस्ट प्लेसमेंट, हाईएस्ट प्लेसमेंट 25 लाख तक का गया है। अच्छा, फीस क्या है सीएस की? और जैसा कि मैंने पुराने वाले वीडियो में बताया था कि एक लाख, एक लाख तीस हजार तक देने पड़ेंगे आपको साल के। स्कॉलरशिप मिलेगी? बिल्कुल मिलेगी स्कॉलरशिप। मेधावी में आते हो पूरी स्कॉलरशिप मिलेगी। एस सी एस टी में आते हो आपको सत्तर हजार तक मिलेंगे। ओबीसी में आते हो थोड़ा सा कम मिलेगा, तीस हजार से काम चलाना पड़ेगा, बाकी आपको खुद भी फीस भरनी पड़ेगी। तो ओवरऑल अगर आप इसमें एडमिशन लेने का सोच रहे हो C S I T branch से, परफेक्ट, गुड डिसीजन। बट बात वहीं पे आती है, आपको मिलना चाहिए ना यार। अच्छा, तो ये इसमें स्पेशली एडमिशन लेने के लिए कोई दिक्कत है, कोई मतलब कोटा वगैरह चलता है, या फिर मतलब जैसे मैं आउट ऑफ एमपी से हूं तो ले पाऊंगा, एमपी से हूं तो स्पेशल कुछ, दोनों का बताता हूं, शांति रखना। देखो एमपी में है जो, वो एमपी डोमिसाइल में है, और जिसमें काउंसलिंग होती है ना, वो एमपीडीटी की काउंसलिंग होती है, राइट। तो एमपी डोमिसाइल के लिए ऑब्वियसली बात है बेनिफिट है बॉस, है ना। और वहीं पे अगर बात करें आउट ऑफ स्टेट की है तो उनको 15% का कोटा मिलता है, ठीक है। तो कह सकते हो कि यहाँ पे अगर आप एमपी के हो, 30,000 तक रैंक आपकी आई हुई है जेईई में ऑल इंडिया रैंक में, तो आपको इजीली एडमिशन मिल जाएगा और आपको लेना चाहिए, ठीक है। हाँ, वो बात अलग है कि आप जो है ट्रिपल I T या फिर एम एन I T या एन I T try करने का सोच रहे हो अलग अलग, तो वो एक अलग मैटर हो जाता है, या फिर दूसरा कॉलेज इससे भी ऊपर का सोच रहे हो तो वो एक अलग मैटर हो जाता है। पर्सनल काउंसलिंग कर लेना, उसमें आपको बता दूंगा आपकी प्रोफाइल के हिसाब से कि फाइनेंशियल हो गया आपका, और भी रैंक हो गया आपका, लोकेशन हो गया आपका, फ्यूचर प्लान हो गया आपका, बहुत सारे मतलब आपके वो हो सकते हैं, ठीक है, प्रोफाइल, तो उस हिसाब से मैं बता दूंगा। और कुछ इसमें यार इसके अलावा कुछ है नहीं, प्लेसमेंट अच्छा खासा है, कम से कम प्लेसमेंट आपको 4 लाख 5 लाख का मिल जाएगा। आ, कह सकते हो कि आपकी फीस वसूल हो जाएगी, आरओआई अच्छा है, रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट अच्छा है। अगर स्टार की बात करें तो मैं 5 आउट ऑफ 4 रेटिंग दूंगा।
भैया एक रेटिंग कहाँ काट रहे हो? सपोर्ट का यार। लिटरली यहाँ के जो प्रोफेसर हैं वो मुझे नहीं लगता सपोर्ट करते स्टूडेंट्स को। सपोर्ट इन द सेंस अगर आप दूसरे अदर एक्टिविटीज में हैं, अटेंडेंस का इशू रहने वाला है आपका, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज है तो आपको प्रोजेक्ट सबमिट करना पड़ेगा, आपको इंटर्नशिप लेनी पड़ेगी, आपको जो है कह सकते हो अदर एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करते हो तो एकेडमिक आपका यहाँ पर कह सकते हो इफेक्ट होगा, ठीक है। और भी बहुत सारे रीजंस हैं यहाँ पे जो एक, एक रेटिंग में यहाँ पे कम करूंगा, क्योंकि अगर मैंने आउट ऑफ फाइव दे दी तो कह सकते हो टॉप क्लास हो जाएगा ना, बट ऐसा नहीं है। बहुत सारी इसमें कमियां भी हैं, कमियां कि स्टूडेंट को ज़्यादा सपोर्ट नहीं करते, किसी को किससे मतलब नहीं है, एनवायरनमेंट कंपटीशन का है, मतलब बेस्ट है, पर कंपटीशन के साथ साथ हेल्पिंग नेचर होना चाहिए, जो कि मुझे ऐसा लगता नहीं है यहाँ पे, ठीक है। और कुछ स्टार्टअप माहौल है क्या कुछ यहाँ पे? हाँ, पहले नहीं था, पर अब धीरे धीरे जैसे जनरेशन चेंज होती जा रही है, माहौल बनते जा रहा है, वैसे धीरे धीरे बनते जा रहा है, ठीक है। अटेंडेंस का इशू है, मैंने बता दिया, ठीक है। और काफ़ी इसमें कुछ ज़्यादा है नहीं, लोकेशन बता दी, इंदौर में लोकेटेड है। अपने आप जैसे भी न्यू न्यू रेलवे स्टेशन बनाया लास्ट वाला प्लेटफॉर्म, वहाँ पे आर एन टी मार्ग में आप जाओगे आपको मिल जाएगा। मतलब रीगल से थोड़ा सा इधर जाओगे, नेहरू वाला जो गार्डन, नेहरू गार्डन है, वहाँ से सीधा आपको मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा दूसरे वाले ब्रांच के लिए, ठीक है। तो सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब कर लो और जुड़ जाओ मुझसे। और काउंसलिंग करवाना है तो बिल्कुल यार काउंसलिंग करवाओ, edusahyogi डॉट इन पे जाके आप काउंसलिंग करवा सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you.